तो दोस्तों सबसे पहले तो आपने क्या करना है कि आपके चार्ट पर जो है तो आपका चार्ट वन डे की टाइम फ्रेम पे आपने सेलेक्ट करना है, यानी कि आपके चार्ट पर जो भी कैंडल स्टिक दिखेगी तो अब वन डे, हर एक कैंडल वन डे की हो जाएगी। उसके बाद में इसको मैं बता देता हूँ कि आपने Demand Zone जो है तो वो कैसे आइडेंटिफाई करना है और उसके ऊपर कैसे ट्रेड करना है और कब नहीं करना है, ये भी बताऊँगा। तो सबसे पहले जो है तो मान लो कि प्राइस जो है तो इस तरह से नीचे चला आया और यहाँ से प्राइस ने क्या किया कि दोबारा प्राइस यहाँ से जो है तो वो सडनली बहुत ज़्यादा मूवमेंट देता है इस तरह से। अब आपके लिए क्या हो जाएगा कि ये जो लेवल है तो ये Demand Zone हो जाएगा, क्योंकि इस लेवल से जो है तो वो प्राइस ऊपर चला गया है। इसका मतलब क्या है कि इस लेवल पे जो है तो ये बहुत से ऐसे बायर है जिनकी डिमांड है, यानी कि इस प्राइस के लिए जो है तो वो लोग इंटरेस्टेड है। तो इसकी वजह से अब आपने क्या करना है कि दोबारा प्राइस का इस लेवल पे आने का जो है तो वो पेशेंटली वेट करना है। अब नेक्स्ट टाइम जब भी प्राइस जो है तो इस तरह से इस लेवल पे आएगा, इस लेवल पे, तो आपने क्या करना है, इस लेवल पे जो है तो आपने बुलिश Price Action देखना है, यानी कि थोड़ा Price Action को आपने ध्यान में रखना है। यहाँ पे जो है तो आपको बुलिश Price Action अगर इस लेवल पे प्राइस अगर दिखाता है तो आपके लिए जो है तो ये क्या हो जाएगा, ये आपके लिए यहाँ से जो है तो वो लॉन्ग एंट्री हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर जो है तो वो बहुत सारे बायर है तो जो अब वेटिंग में है कि यहाँ पर जैसे ही प्राइस आता है तो वो बाय ऑर्डर लगाते हैं। तो यहाँ पर बुलिश Price Action दिखाता है तो आपकी जो एंट्री है तो वो यहाँ पे हो जाएगी और आपका जो स्टॉप लॉस है तो वो यहाँ पर आ जाएगा, अगर ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं है तो। अब हम मान लेते हैं कि प्राइस ने क्या किया कि यहाँ पर जो है तो यहाँ से प्राइस ने या ऊपर नहीं चला गया, बल्कि प्राइस ने क्या किया कि इस लेवल को जो है तो वो ब्रेक कर दिया। अब इस कंडीशन में आपने क्या करना है कि इमीडिएटली यहाँ पर जो है तो लॉन्ग भी नहीं जाना है और शॉर्ट भी नहीं करना है, क्योंकि ये जो है तो यहाँ पर वो फॉल्स ब्रेकआउट भी हो सकता है, तो आपने इसकी वजह से शॉर्ट भी नहीं जाना है। आपने क्या करना है, आपको ये रियल ब्रेकआउट है या फॉल्स ब्रेकआउट है ये पहले देखना है। आपको अगर शॉर्ट भी जाना है तो आपने क्या करना है, प्राइस को नीचे आने देना है और बाद में प्राइस अगर इसको रिटेस्ट करने आता है और रिटेस्ट करने के बाद में इस लेवल पे जो है तो प्राइस अगर यहाँ पर बियरिश Price Action दिखाता है, आपको इस लेवल पे बियरिश Price Action दिखाता है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से फिर शॉर्ट जा सकते हैं। इस लेवल पे आपकी जो है तो एंट्री हो जाएगी, आपका स्टॉप लॉस इस लेवल पे हो जाएगा अगर बड़ा नहीं है तो।
अब दूसरी एक कंडीशन आती है Demand Zone में कि मान लो प्राइस ने क्या किया कि इस लेवल से ब्रेक होने के बाद में यहाँ पर रिटेस्ट करके रिटेस्ट नहीं किया, बल्कि इस लेवल को जो है तो दोबारा जो है तो वो ब्रेक कर दिया। अब इस कंडीशन में आपने क्या करना है कि प्राइस यहाँ से ऊपर जाने के बाद में प्राइस ने आप जो है तो इस लेवल पे जो है तो आप यहाँ पर बाई कर सकते हैं और बड़ा स्टॉप लॉस नहीं है तो इसके नीचे रहेगा। क्योंकि क्या होता है कि जैसे ही यहाँ से प्राइस ये हो जाता है तो पहले तो यहाँ पर क्या होता है, ये फॉल्स ब्रेकआउट होने के बाद में जो नोविस ट्रेडर होते हैं उनको पता नहीं होता इस चीज़ का, तो वो क्या करते हैं कि यहाँ से ब्रेकआउट हुआ करके वो शॉर्ट एंट्री करते हैं और उनके स्टॉप लॉस यहाँ पर रहते हैं। तो प्राइस क्या करता है कि उनके स्टॉप लॉस हिट कर देता है। तो स्टॉप लॉस मतलब क्या है, अपोजिट साइड बाय ऑर्डर हो जाते हैं और यहाँ पर जो है तो वो ह्यूज बाय ऑर्डर लग जाते हैं। तो आपने इसी का फ़ायदा उठाना है और आपने क्या करना है कि इस लेवल पे जो है तो आपने इस लेवल पे बाय करना है आपका इस लेवल पे, और आपका स्टॉप लॉस इस लेवल के नीचे हो जाएगा। इसको मैं आपको अब प्रैक्टिकल चार्ट पे बताता हूँ। अब यहाँ पे अगर देखते हैं तो ये बैंक निफ्टी का प्रैक्टिकल चार्ट है। प्राइस जो है तो यहाँ पे अगर देखेंगे अभी मार्केट जो है तो ये शुरू है और ये जो चौवालीस हज़ार इसके ऊपर ये बैंक निफ्टी फिलहाल शुरू है। तो प्राइस ने अगर देखते हैं आप तो यहाँ पर क्या किया है, यहाँ से क्या हुआ कि प्राइस ने यहाँ से जो है तो वो ऊपर चला गया, फिर नीचे आ गया। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो इस लेवल पे जो है तो ये इस लेवल पे ये क्या हो गया आपके लिए, यहाँ पर जो है तो ये Demand Zone हो गया, क्योंकि प्राइस जो है तो एक बार इस लेवल से जो है तो वो ऊपर चला गया है। अब नेक्स्ट टाइम प्राइस यहाँ पर आ गया था, उसके बाद में आपके लिए जो है तो ये परफेक्ट अपॉर्चुनिटी जो है तो ये बाइंग अपॉर्चुनिटी हो जाएगी इस लेवल पे। अब सेकंड टाइम क्या हुआ है कि यहाँ से प्राइस ऊपर चला गया और ये दोबारा यहाँ पे आया है। तो अब जैसे ही प्राइस जो है तो इस लेवल पे आएगा और यहाँ से जो है तो आपको बुलिश Price Action दिखाता है इस लेवल पे, तो आपके लिए ये यहाँ पर जो है अगर बुलिश Price Action दिखाता है तो आपके लिए यहाँ पर लॉन्ग एंट्री हो जाएगी, आपका स्टॉप लॉस जो है तो वो यहाँ पर आ जाएगा। अगर प्राइस क्या करता है कि इस लेवल को यहाँ पर बुलिश Price Action नहीं दिखाता है, बल्कि यहाँ पर क्या करेगा प्राइस कि इस लेवल से जो है तो वो ब्रेक करेगा। तो आपने इमीडिएटली जो है तो वो शॉर्ट एंट्री नहीं करना है। आपने क्या करना है कि पेशेंटली वेट करना है प्राइस एक तो इस लेवल पे आने का, और इस लेवल पे अगर प्राइस फिर से यहाँ पर बियरिश Price Action दिखाता है तो आप जो है तो यहाँ पर शॉर्ट एंट्री कर सकते हैं, आपका स्टॉप लॉस इस लेवल पे रहेगा।
तो इसको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर जो है तो ये प्राइस इस लेवल पे आया है, यहाँ पे अगर देखेंगे, क्योंकि यहाँ से प्राइस क्या हुआ है वो कितने बार ऊपर गया है, यहाँ पे अगर देखते हैं तो इस लेवल पे, इस लेवल से प्राइस कितने बार ऊपर गया है, ये एक बार यहाँ पे देखेंगे, ये दूसरी बार आया है यहाँ पर इस लेवल पे, और ये अब थर्ड टाइम आया है। तो इसका मतलब क्या होता है कि इस लेवल पे जो है, इस लेवल पे, इस लेवल पे तो यहाँ पर बायर्स है। And that's it guys in this video. ये जो है ये सप्लाई Demand Zone ये जो होते हैं तो ये टेक्निकल लैंग्वेज है। आपको अगर सच में Stock Market में सर्वाइव करना है तो आपको Price Action के बारे में सीखना पड़ेगा कि प्राइस जब भी किसी सपोर्ट या तो रेजिस्टेंस के लेवल पे आता है या तो सप्लाई या तो Demand Zone की तरफ आता है तो वहाँ पर Price Action क्या हो रहा है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। Price Action आपको सब कुछ बता देता है कि मार्केट में और आपके चार्ट में जो बड़े प्लेयर होते हैं तो उनकी मूवमेंट क्या हो रही है, वो बाय करने वाले हैं या तो सेल करने वाले हैं। इसके लिए आपको Price Action कभी ना कभी आपको ध्यान में रखना। आपको अगर Stock Market में और Trading में सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है, तो आपको कभी ना कभी Price Action के बारे में सीखना पड़ेगा। गुजराती में एक कहावत है कि भाव भगवान छे, यानी कि भाव ही सब कुछ है। वैसे ही Stock Market में और Trading में भी है, प्राइस is supreme. तो प्राइस की वजह से जो है तो स्टॉक या तो कोई भी इंडेक्स ऊपर या तो नीचे जाता है। आपको भी अगर Stock Market में और यहाँ पर Trading में सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है तो आपको Price Action सीखनी है, तो जिसके लिए मैं आपको मेरा कोर्स में ये पूरा पैकेज है जिसमें मैं आपको pivot point, CPR, price action, lot sizing, risk management, trading psychology, इन सब के बारे में आपको मैं ये कोर्स में बताता हूँ और सिखाता हूँ, जिसमें मैं आपको इन सब में एक्सपर्ट करके छोड़ता हूँ। आप भी अगर इसको सीखने के लिए इंटरेस्टेड है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, उसके ऊपर क्लिक करके आप मुझे व्हाट्सएप या तो ईमेल के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। So thanks for watching, see you in the next video.